नमस्कार सभी भाईयों को दोस्तो टिंकू भाई की अवलक घोड़ी आ रही है और यह आप देख सकते हैं बिल्कुल सिद्धे पैरा सूम बहुत बढ़िया क्वालिटी में है रोगला भाई टिंकू भाई दोस्तो देखो मेरी अवाज से पुछकारी मारती घोड़ी रुग गी तो टिंकू भाई नमस्कार तो आज अब लग घोड़ी कहा जा रही है अच्छा यह तो मारवाड़ी है तो इसकी कितनी एज है अच्छा आठ साल पूरी हो रही तो तो यह एक आद बार अच्छा मारवाडी से क्रोस करा रखी है बिल्कुँ सही बात है हम मिक्स होके ही यह बन जाते हैं क्योंकि जो यह यह मुझे लग रहा है काठिया वाडी तो साध अभी प्योर नसल है महारे हैं और बाकी यह क्रोस हो गये फिर अच्छा आवे बड़ी है लंबाई उचाई का पच्छा आवे क्योंकि जो मारवाडी की लंबाई उचाई है वो तो इन से जाद है बिल्कु सही बात है और वैसे असील है अच्छा तो यह जो खुरी वगरा बंधवा रखी है यहीं है कोई खुरी बांदा कैसे अच्छा गाउं में यह तो दोस्तों आप देख सकते हैं लंबाई उचाई बहुत तेसकी और यह अभी क्रोस कराई है इन्होंने 8 साल के करीब उमर है इसकी तो टिंकु भाई यह हिलके फीट है अच्छा तो यह घोड़ी विकाऊ भी है अच्छा तो क भी चला रहे हैं देशनी नसल के भी ले रहे हैं मारवाडी है और यह काठ्यावाडी है तो इनमें यह काठ्यावाडी जाता है बढ़िया जैसा आपने बताया था कि लंबी दूरी के लिए अपना रात कुछ आराख हुआ के दिन में जोड़ लो और अपना चलाओ लंबे चलाओ बिल्कुल वजन के लिए तो तो दोस्तों देख सकते हैं मैं इसके लिए बिल्कुल नया हूं इसे मैंने पहले एक दो बार देखा है और बहुत बढ़िया इन्होंने हिला लिये इसे और बड़ी प्यारी नसल की घोड़ी है तो टिंकुबाई चलो चला कर दिखाओ तो वैसे सवारी भी कर लो इसके कमर बाए वाए वाह क्या बात है धन्यवाद जुड़े रही है